लालो यादव के घर की लड़ाई अब दुनिया के सामने आ चुकी है तेजप्रताप और एश्वर्या दोनों एक दूसरे पर तरह तरह के आरोप लगा चुके हैं अब एश्वर्या ने नया आरोप लगाते हुए कहा है कि तेजप्रताप ने चोरी छुपे अपने वर्ताव का एक वीडियो बनाने की कोशिश की थी वहीं उन्होंने अपने घर की कला के लिए मीशा भारती को जिम्मेदार बताया है एश्वर्या ने कहा कि मीशा भारती नहीं चाहती कि उनके घर में शान्ती रहे बता दें कि शादी के कुछ वक्त के बाद से ही तेजप्रताप और एश्वर्या में जगड़ा शुरू हो गया था और तेजप्रताप ने कोट में तलाक के लिए अरजी दे ली थी 2018 में 12 मई को इन दोनों की शादी हुई शादी के बाद 1-2 महिने दोनों की कई रुमेंटिक तस्वीरे सामने आई जससे लगा कि सब कुछ जसे ठीक चल रहा है शादे के 5-6 महिने बीटते ही हलकी फुलकी करवाहट की बयार बाहर बहने लगी जसे लालू परिवार दबाने लगा लेकिन दिन कटते गए लालू परिवार में नई नई लडाईयों से आहत होकर एक दिन एश्वरिया को अपनी चुपी तोड़नी पड़ी अगर आपको याद हो तो दोनों की शादी से पहले गावणी देवी ने एक बयान दिया था कि हम पहले से ही अश्वरिया को जानते हैं अच्छी लड़की है बहुत कुछ दिनों पहले एश्वरिया की तस्वीरें शादी से पहले भी तेज प्रताप के साथ वाइरल हुई थी एश्वरिया और तेज ने एक दूसरे को पहले भी देखा था लेकिन शादी हो जाएगी ये किसी ने ही सुना था लालू परिवार हमेशा से सुर्खियों में चाया रहता है तेज प्रताप के कई रूप पहले भी चर्चाओं में रहे हैं जिसे एश्वरिया ने भी सुना था लेकिन अपने पापा के कहने पर एश्वरिया ने तेज से शादी कर ली शादी करने के बाद अभी भी अश्वर्या इस रिष्टे को बना कर रखना चाहती है इस रिष्टे को हमेशा के लिए चलाना चाहती है अगर घर के हालात ठीक हों तो नेक्स्ट टोनाई न्यूज बोजपुरिया की रिपोर्ट